तो फिलहाल के लिए lanka premier league का पहला मैच होने वाला है और वो मैच बिलव कैंडी और दाम्बुला के बीच में होने वाला है, जो कि पालेकल स्टेडियम में खेला जाएगा। और यहाँ पर ये मैच दोनों टीमों के बीच में पहला वाला होने वाला है, जो कि शाम को सात बज के तीस मिनट से होगा। इसका पूरा prediction pitch report आपको बताने वाले हैं, साथ ही साथ टीम भी प्रोवाइड करने वाले हैं। इसी ग्राउंड पर यह मैच खेला जाएगा। लेकिन मौसम के बारे में अगर जानेंगे तो मौसम यहाँ पर इकतीस डिग्री के आसपास का टेम्परेचर होने वाला है और जो फिलहाल के लिए बारिश के चांस रहेंगे करीबन बीस परसेंट के आसपास चांस है कि बारिश हो सकती है। चौदह किलोमीटर पर आवर के हिसाब से यहाँ पर हवा चलती हुई नजर आएगी आपको। ह्यूमिडिटी लगभग अस्सी परसेंट के आसपास मैच के टाइम पर रहने वाली है। साथ ही साथ अगर बात करेंगे यहाँ पर टोटल जो सत्रह टी ट्वेंटी मैच रिसेंट के खेले गए, उन सत्रह टी ट्वेंटी मैचों में इस ग्राउंड पर फिलहाल के लिए सैंतालीस परसेंट टीमों ने फर्स्ट बैटिंग करके और तिरपन परसेंट टीमों ने जिसने बाद में बल्लेबाजी करी है उसको यहाँ पर जीत मिली है। उसके अलावा अगर देखें तो एक सौ तिरसठ रन इस ग्राउंड का पहली इनिंग का एवरेज स्कोर नजर आता है। साथ ही साथ सेकंड इनिंग का एक सौ सैंतालीस का एवरेज स्कोर यहाँ पर देखने को मिला। दो सौ चालीस हाईएस्ट टोटल इस ग्राउंड के बने हैं, जबकि नवासी लोएस्ट स्कोर और एक सौ सत्तानवे हाईएस्ट चेस इस ग्राउंड पर अब तक का किया गया है। उसके अलावा बात करेंगे विकेट गिरने के बारे में, स्पिनर और फास्ट बॉलर यहाँ पर किस प्रकार से विकेट निकालते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी लोग अगर वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। यहाँ पर बात करेंगे पिछले दस मैचों में उनचास विकेट स्पिनर को मिले हैं, जबकि पचास विकेट यहाँ पर फास्ट बॉलर ने निकाले। अगर परसेंटेज के बारे में हम बात करेंगे तो दोनों का लगभग पचास परसेंट के आसपास ही बनता है। और उसके अलावा आगे बढ़ते हैं तो बात कर लेते हैं यहाँ पर पिच के बारे में। जो पिछले तीन मैचों में पिच का बिहेव यहाँ पर रहा है वो बल्लेबाजों के लिए काफ़ी ज़्यादा फेवर किया है। लीजेंड लीग के यहाँ पर काफ़ी सारे मैच खेले गए जो पंद्रह ओवर के मैच थे और पिछले दस बारह मैच यहाँ पर खेले गए पंद्रह ओवर के, उनमें आप लोगों ने देखा होगा कि पंद्रह ओवर में ही यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रन बनते नजर आए, करीबन पौने दो सौ, डेढ़ सौ और दो सौ प्लस का स्कोर भी यहाँ पर देखने को मिला है। मतलब हाई स्कोरिंग वेन्यू है, रन अच्छे से बनते हैं और थोड़ी सी घास भी रहती तो बॉल अच्छे से बल्ले पर आती, रन बनाना आसान होता है। इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। उसके अलावा बात करूँ यहाँ पर टोटल जो पिछला दस मैच खेला गया जिसमें कि लीजेंड लीग के मैच रहे हैं, तो छः ओवर तक इकसठ का एवरेज स्कोर पहली इनिंग का, सेकेंड इनिंग का इकसठ का देखने को मिला। दस ओवर तक एक सौ चार का पहली इनिंग, एक सौ दो सेकेंड इनिंग का और एक सौ पैंसठ पंद्रह ओवर तक पहली इनिंग का और सेकेंड इनिंग का एक सौ छियालीस का एवरेज स्कोर यहाँ पर देखने को मिला। दोनों टीम की तरफ से अगर यहाँ पर स्क्वाड के बारे में बात करेंगे तो जो बिलब की टीम है, बिलब कैंडी की टीम, उसके तरफ से वानिंदु हसरंगा एक बार फिर से आपको कैप्टन होते नजर आएंगे और पिछले साल की चैंपियन टीम है, इन्हीं की कप्तानी में टीम चैंपियन बनी थी, जो कि ऑलराउंडर होने वाले हैं। उसके अलावा आगा सलमान एक और ऑलराउंडर इनके पास होगा। साथ ही साथ इनके पास विकेट कीपर के भी ऑप्शन कई कई ज़्यादा देखने को मिलते हैं, जिसमें कि आजम खान वगैरह होने वाला है। और ऑलराउंडर में इनके पास एक बैटिंग ऑलराउंडर नजर आता है, काइल मेयर्स होने वाला है। साथ ही साथ अगर बात करेंगे ऑलराउंडर के तौर पर तो चतुरंगा डी सिल्वा एक होने वाला है और उसके अलावा रमेश मेंडिस और कामिंदु मेंडिस नाम के दो और ऑलराउंडर होने वाले, साथ ही साथ दासुन शनाका भी इनकी टीम में होने वाला है। तो इस तरीके से काफ़ी सारे ऑलराउंडर हैं। टीम प्लेइंग इलेवन की तरफ भी चलेंगे, लेकिन बात कर लेते हैं दाम्बुला के बारे में, जिसका नाम थोड़ा सा चेंज हो चुका है इस सीजन। दोनों टीमें पिछले साल की फाइनल भी खेल चुकी हैं साथ में। तो इस टीम के तरफ से देखते हैं कौन कौन प्लेयर फिलहाल के लिए, काफ़ी सारे प्लेयर हैं, आप वीडियो पॉज करके आराम से इनके नाम पढ़ सकते हैं, क्योंकि नाम बताने में काफ़ी ज़्यादा टाइम फिलहाल के लिए लग जाएगा। तो प्लेइंग इलेवन की तरफ चलते हैं। दोनों टीमों की जो प्लेइंग इलेवन होने वाली उसमें एंड आपको कैंडी की टीम की तरफ से एंड्रे फ्लेचर और उसके अलावा दिमुथ करुणारत्ने और चंदीमल, दिनेश चंदीमल, आगा सलमान, साथ ही साथ एंजेलो मैथ्यूज, दासु और दासुन शनाका, रमेश मेंडिस, वानिंदु हसरंगा, दुष्मंता चमीरा और कासुन रंजीथा, उसके अलावा एक हसनैन करके प्लेयर होने वाला है। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन में कैंडी टीम की तरफ से होने वाला है। लेकिन दाम्बुला टीम की बात करेंगे तो दाम्बुला टीम की तरफ से आपको Kusal Perera, Ibrahim Zadran, Mark Chapman, Towhid Hridoy, उसके अलावा मोहम्मद नबी और दुशान हेमंता, उसके अलावा मधुशंका होने वाला है, साथ ही साथ फर्नांडो होने वाले, अकीला धनंजया, नुवान तुषारा और मुस्तफिजुर रहमान होने वाले हैं। इन प्लेइंग इलेवन में से कौन कौन से टॉप प्लेयर हमें दोनों टीम की तरफ से पिक करने हैं उनके बारे में आपको हम बता देते हैं। तो फिलहाल एंड्रे फ्लेचर को आपको टीम में जरूर करना चाहिए, करंट फॉर्म बहुत अच्छा नजर आता है। साथ ही साथ दिनेश चंदीमल को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं और एंजेलो मैथ्यूज को आपको टीम में ट्राई करना चाहिए। वानिंदु हसरंगा आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, दुष्मंता चमीरा को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। ये मस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जिनको आपको टीम में जरूर करना चाहिए। उसके अलावा बात करूं दूसरी टीम की तरफ से कुशल परेरा, इब्राहिम जादरान, आप दोनों ओपनर को टीम में कर सकते हैं। तौहीद हृदोई का फॉर्म इस समय अच्छा है नहीं, मार्क चैपमैन को आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। मोहम्मद नबी एक बेहतरीन पिक हो सकते हैं आपके लिए। साथ ही साथ अगर बात करेंगे तो फिलहाल के लिए नुवान फर्नांडो को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, अकीला धनंजया को टीम में ट्राई कर सकते हैं, ये बेहतरीन होने वाले हैं। अगर सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर की तरफ चलें दोनों टीम की तरफ से, वानिंदु हसरंगा पिछले जो नौ मैच खेले उसमें दो सौ सत्तर रन बनाए और अड़तीस का एवरेज है, एक सौ अट्ठासी का स्ट्राइक रेट नजर आता है। उसके अलावा नामेंदु फर्नांडिस जो कि दो मैचों में सतहत्तर रन और दिनेश चंदीमल ने नौ मैच में दो सौ उनचास रन, जबकि इफ्तिकार अहमद ने एक मैच जो खेला था फिलहाल पिछले सीजन वहां पर अट्ठारह रन बनाए थे। वानिंदु हसरंगा बॉलिंग में नौ मैचों में उन्नीस विकेट निकाल चुका है और एंजेलो मैथ्यूज ने नौ मैच में सात विकेट, उसके अलावा दुशान हेमंता ने पाँच मैच में चार विकेट, नुवान प्रदीप ने दो मैच में चार विकेट निकाले। ये टॉप परफॉर्मेंस करने वाले दोनों टीम की तरफ से आठ प्लेयर नजर आते हैं जिनको आप टीम में ट्राई कर सकते हैं, जिनके नाम मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताए थे। उसके अलावा अगर दोनों टीमों के ओवरऑल परफॉर्मेंस पिछले पांच मैचों का देखें तो बिलब कैंडी की टीम एलिमिनेटर वन मैच जीती थी, क्वालिफायर टू और फाइनल मैच जीत गई थी। पिछले सीजन का लीग के आखिरी के दो मैच ये टीम जरूर हारी थी, लेकिन उसके अलावा बात करूं दूसरी टीम जो दाम्बुला की टीम है उसने आखिरी मैच अपना हार गई थी फाइनल इसी टीम के खिलाफ। बाकी क्वालिफायर वन और लीग के जितने भी मैच रहे थे वो सब जीती थी। बेहतरीन परफॉर्मेंस इसका ओवरऑल देखने को मिला था दोनों टीम की तरफ से। अगर हेड टू हेड की तरफ चलें तो हेड टू हेड में फिलहाल के लिए पाँच मैच बिलब कैंडी की टीम ने जीते हैं और चार मैच फिलहाल के लिए जो दाम्बुला की टीम है उसने विनिंग किए हैं। और पिछले टोटल तीन मैचों की बात करूं, फाइनल मैच बिलब कैंडी ने पाँच विकेट से जीता। उससे पहले चौदह अगस्त दो हज़ार तेईस को ही एक और लीग मैच हुआ दोनों टीम के बीच में, जो उस सीजन का दूसरा लीग मैच था, उसमें दाम्बुला ने बीस रन से जीत दर्ज करी थी और सात विकेट से बिलब कैंडी ने चार अगस्त दो हज़ार तेईस को मैच हराया, जो पहला लीग मैच दोनों टीमों ने आपस में खेले थे। इन तीनों ही मैच के जो प्लेयर हैं कॉमन रूप से जो हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किए उनके बारे में भी हम बात करेंगे। पहले मैच की तरफ चलते हैं, वहाँ पर दाम्बुला ने एक सौ छप्पन रन बनाए फर्स्ट बैटिंग करके और बिलब कैंडी की टीम ने एक सौ साठ बनाए थे। धनंजय डी सिल्वा ने इकसठ रन बनाए, अब इसका फर्नांडो ने बत्तीस रन बनाए, मुजीबुर रहमान ने दो विकेट लिया था यहाँ पर बिलब की तरफ से। बिलब की तरफ से बैटिंग में दिनेश चंदीमल ने अड़तालीस, एंजेलो मैथ्यूज ने अट्ठाईस not out किए थे बीस में और धनंजय डी सिल्वा ने एक विकेट लिया था जो फिलहाल के लिए देखने को मिला था डीटी टीम की तरफ से। उसके अलावा अगर बात करूँ दाम्बुला टीम ने दूसरे मैच जो हुआ था वहां पर फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ बासठ बनाए। बिलब कैंडी ने इस मैच में 142 बनाई थी। अविष्का फर्नांडो ने फिर से इकतालीस रन और बेन मैकडॉर्मेट ने सैंतीस रन बनाए। नुवान प्रदीप ने तीन विकेट बिलब की तरफ से लिया। बिलब की तरफ से दिनेश चंदीमल ने फिर से पचास रन, एंजेलो मैथ्यूज ने फिर से छब्बीस रन बनाए, धनंजय डिसिल्वा ने फिर से चार विकेट निकाले। इसमें आपको काफ़ी सारे सिर्फ दो मैच में कॉमन प्लेयर देखने को मिले हैं। तीसरा जो फाइनल मैच हुआ था वहां पर चलते हैं। फाइनल मैच में दाम्बुला की टीम ने फर्स्ट बैटिंग करके और एक सौ सैंतालीस रन स्कोर बोर्ड पर लगाया था। फिलहाल के लिए बिलब कैंडी ने एक सौ इक्यावन बनाए, पांच विकेट से वहां पर बिलब ने फाइनल मैच जीता था। उसके अलावा धनंजय डी सिल्वा ने फिर से 40 रन बनाए, बल्ले से परफॉर्मेंस करके दिखाया और दिसारा समर विचक्रमा ने सदीरा समर विचक्रमा ने छब्बीस रन पर छत्तीस रन बनाए थे और चतुरंगा डी सिल्वा ने दो विकेट निकाला, कामेंडू मेंडिस ने चौवालीस रन, उसके अलावा मोहम्मद हैरिस ने छब्बीस रन और नूर अहमद ने तीन विकेट निकाले थे। ये तो तीनों मैच के पिछले साल के जो परफॉर्मेंस करने वाले टॉप प्लेयर हैं उनके बारे में मैंने बताया। इसमें काफ़ी सारे आपको कॉमन प्लेयर मिल रहे हैं जिन पर आपको फोकस करने की जरूरत है। बिलब कैंडी ने पिछला जो अपना टोटल दस मैच खेला उसमें सात मैच जीते, एक सौ पचपन का एवरेज स्कोर, दो सौ तीन हाईएस्ट स्कोर देखने को मिला, सत्तानवे लोएस्ट स्कोर इसका रहा। जबकि दाम्बुला की टीम ने दस में से सात मैच जीते और दोनों टीमों का विनिंग परसेंटेज लगभग बराबर है। एक सौ पचपन का एवरेज स्कोर दोनों टीमों का बेहतर है, एक सौ बानवे हाईएस्ट स्कोर, एक सौ बत्तीस दाम्बुला की टीम का लोएस्ट स्कोर भी देखने को मिला जो काफ़ी अच्छा है। उसके अलावा बात करूं ग्राउंड पर दोनों टीमों का ओवरऑल परफॉर्मेंस, बिलब कैंडी ने यहाँ पर आठ मैच खेले जिसमें से इस ग्राउंड पर टोटल इसने छः मैच जीते हैं, एक सौ तिरपन का एवरेज स्कोर, दो सौ तीन हाईएस्ट, एक सौ पाँच लोएस्ट स्कोर ग्राउंड पर देखने को मिला। दाम्बुला की टीम ने ग्राउंड पर टोटल जो सात मैच खेला उसमें से यहाँ पर टोटल चार मैच जीते हैं और एक सौ चौवन का एवरेज स्कोर देखने को मिला है, दो सौ सात हाईएस्ट और 89 लोएस्ट स्कोर दाम्बुला की टीम का इस ग्राउंड पर फिलहाल के लिए देखने को मिला है। अब बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में जिनके परफॉर्मेंस देख लेते हैं किस तरीके से नजर आते हैं। एंड्रे फ्लेचर पिछले तीन मैचों में नेपाल के खिलाफ चौरासी, साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक और उनतीस रन साउथ अफ्रीका के खिलाफ इसने बनाए थे। ये फिलहाल के लिए वर्ल्ड कप के मैच देखने को मिले हैं। उसके अलावा इब्राहिम जात्रा ने वर्ल्ड कप में जो परफॉर्मेंस किया, इक्यावन रन ऑस्ट्रेलिया, अठारह रन बांग्लादेश, साउथ अफ्रीका के खिलाफ दो रन बनाया और तौहीद हृदोई ने चालीस, चार और चौदह रन देखने को मिला है। तो ये सब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो रिसेंट मैचों में बेहतर परफॉर्मेंस करके आए, जिसमें तौहीद हृदोई का जरूर एक चालीस रन का ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आया था, लेकिन उसके बावजूद और उससे पहले कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं। उसके अलावा आगा सलमान का भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है। पीएसएल में कुछ मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस किया था इसने। चतुरंगा डी सिल्वा ऑलराउंडर के तौर पर बेहतरीन होने वाले हैं। पिछले तीन मैचों के परफॉर्मेंस देखो, उनतालीस रन, सैंतीस रन, दो रन, ये आपको दो तीन विकेट भी निकाल के दे सकता है, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पर बेहतर नजर आता है। वानिंदु हसरंगा आपको दो तीन विकेट निकाल के दे सकते हैं, ये बहुत जबरदस्त है कैप्टन के लिए आप वानिंदु हसरंगा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चतुरंगा डिसिल्वा को आप वाइस कैप्टन कर सकते हैं और ट्रम्प प्लेयर के तौर पर आपको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और ट्रम्प प्लेयर मैं आगे बताने वाला हूँ आपको, वानिंदु हसरंगा बॉलिंग में भी कमाल का परफॉर्मेंस करते नजर आए। चतुरंगा डिसिल्वा का भी बॉलिंग आप देखो तो कमाल का नजर आता है। उसके अलावा दो और ऑलराउंडर में से एक निमेश है, फिलहाल के लिए इसका भी परफॉर्मेंस बल्लेबाजी में उतना खास नहीं रहा। बॉलिंग भी देखेंगे तुषान हेमंता का जो बॉलिंग रहा वो भी खराब रहा, लेकिन बैटिंग खराब रहा है, लेकिन बॉलिंग में बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस इन दोनों का देखने को मिला रिसेंट मैचों में। इसलिए अगर ये प्लेइंग इलेवन में रहते हैं तो इनको आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। लेकिन हम बात करेंगे ट्रम्प प्लेयर के तौर पर नुबान तुसारा बिल्कुल टीम में ट्राई करना, कैप्टन कर सकते हैं, जीएल के लिए बेहतरीन होने वाला है, खास करके अगर बाद में बॉलिंग आती है तो।
नुबान प्रदीप एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाले हैं, ये आपको दो तीन विकेट निकाल के दे सकता है। साथ ही साथ बात करेंगे दुष्मंता चमीरा के बारे में, इसका करंट फॉर्म उतना बेहतर तो नजर नहीं आता, रन भी काफ़ी खर्च किए हैं इसने। और लक्ष्मण उसके इनका भी परफॉर्मेंस जो है फिलहाल के लिए लगभग ठीक ठाक काम चलाऊ देखने को मिला। बाकी इस मैच की जो हेड टू हेड की टीम है वो मैं यहाँ पर दिए दे रहा हूँ, ये फाइनल टीम तो नहीं है, प्लेइंग इलेवन आने के बाद ही कंफर्म होगी और उसका इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर या लाइव आकर के देंगे। और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल है वो आप ज्वाइन कीजिए, पीजेसीएल fantasy prediction, जहाँ जहाँ पर आपको स्मॉल लीग की टीम मिलने वाली है और ये सारी चीज़ें अपडेट आपको फिलहाल के लिए मिल जाएगी। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you so much.